तो दोस्तों आपको थंबनेल, टाइटल और डिस्क्रिप्शन देखकर पता चल ही गया होगा कि यहाँ पे हम लोग कौन सा चैप्टर और कितना क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। अदर वीडियो का playlist का link नीचे आपका दिया होगा, डिस्क्रिप्शन चेक कर लें और साथ ही में टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लें ताकि वहां से आपका पीडीएफ का पीडीएफ का link और पीडीएफ डायरेक्ट वहां पे अवेलेबल हो जाता है। तो, तो यहाँ पे आपका 24 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि दो अनुपूरक कोणों का अंतर 20 डिग्री है तो प्रत्येक कोण की माप बताएं। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि अनुपू अनुपूरक कोण क्या होता है। तो अनुपूरक कोण वैसे कोण को बोलेंगे जिस दो कोणों का योग, जिस भी दो कोणों का योग अगर 90 डिग्री होगा तो वैसे को हम लोग बोलते हैं अनुपूरक कोण, ठीक है। तो जैसे अगर हम लोग 60 डिग्री एक कोण है और ये प्लस एक कोण 30 डिग्री है तो इसका योग होता है 90 डिग्री। तो ये जो दोनों कोण हुए ये एक पूरक या फिर अनुपूरक कोण बोलेंगे। तो यहाँ से आपका जैसे कि 60 डिग्री है तो इसका पूरक कोण क्या होगा या फिर अनुपूरक कोण, तो इसमें क्या जोड़ेंगे तो ये 90 डिग्री होगा तो हो जाएगा 30 डिग्री। मतलब ये हुआ कि 60 डिग्री का अनुपूरक कोण 30 डिग्री और 30 डिग्री का अनुपूरक कोण कोण जो होगा वो 60 डिग्री होगा, ठीक है। तो हमें अगर अनुपूरक कोण निकालना होगा, जैसे कि अगर बोल दिया जाए 20 का 20 डिग्री का अनुपूरक कोण, तो हमको पता है 20 डिग्री में क्या जोड़ेंगे तो 90 डिग्री बनेगा, तो इसकी मान निकालना होगा हमको। तो 90 में से 20 घटा देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि जो आपका 20 डिग्री का अनु अनुपूरक कोण होगा वो होगा 70 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है दो अनुपूरक कोणों का अंतर 20 डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। दो अनुपूरक कोण मतलब ऐसे दो कोण होंगे जिनका योग 90 डिग्री होगा, तो उन दोनों का अंतर यहाँ पे 20 डिग्री है, तो प्रत्येक कोणों की माप बताएं। तो सबसे पहली बात, अगर दो अनुपूरक कोण होंगे, ठीक है, तो अगर हम यहाँ तो हमें पता नहीं है कुछ भी, तो यहाँ पे अगर हम एक को एक्स मानेंगे तो अगला आपका 90 माइनस एक्स होगा। हमने अभी भी देखा जैसे कि 20 डिग्री का अगर हमको पूरक निकालना हो या अनुपूरक, तो 90 में से घटाएंगे 20 तो ही हमको निकलेगा, वो आएगा 70 डिग्री, यानी 70 20 90, यानी 20 डिग्री का अनुपूरक 70 डिग्री और 70 डिग्री का अनुपूरक 20 डिग्री। तो उसी प्रकार से अगर हमने पहला कोण माना एस डिग्री, तो अगला जो होगा इसका पूरक या फिर अनुपूरक वो होगा 90 माइनस एक्स डिग्री, यानी 90 में से एक्स घटाने पर, ये वाला घटाने पर जो मिलेगा वही होगा इसका अनुपूरक कोण। तो एक कोण मानने पर हमको दूसरा कोण यहाँ पे पता चल जाता है। जैसे कि अगर पहला कोण एक्स डिग्री होगा तो दूसरा कोण होगा 90 माइनस एक्स डिग्री, ठीक है।
ये होगा। अब इस दोनों का अंतर बोल रहा है, इस दोनों का अंतर बोल रहा है बीस डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात और यहाँ पे ध्यान रखना कि इस दोनों का अंतर बोल रहा है, कुछ लोगों का यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि इसको घटाएं इसमें से या फिर इसको घटाएं इसमें से। तो यहाँ पे हमको बड़ा छोटा भी कोई कंफर्म नहीं है कि ये बड़ा है कि ये बड़ा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर हम जैसे घटाएंगे आंसर दे देगा आपका, या तो नब्बे माइनस एक डिग्री में से इसको घटाइए, ठीक है, तो उस कंडीशन ये वाला बड़ा हो जाएगा, जब भी मान आएगा तो इसका ज़्यादा मान आएगा और इसका छोटा। या फिर आप इसमें से अगर इसको घटाएंगे तो इस कंडीशन में ये वाला बड़ा हो, हो जाएगा, तो ये इसका जो भी मान आएगा वो बड़ा आएगा। जैसे कि हमने दोनों तरीके से इस क्वेश्चन को बना के देखा। चूँकि यहाँ पे हम लोग को ब्रैकेट में लिख देना होगा, हम जानते हैं कि अनुपूरक कोणों का योग नब्बे डिग्री होता है, यहाँ पे इस तरह के ब्रैकेट में इधर लिख देंगे साइड में, ठीक है। यहाँ पे जगह नहीं तो इसलिए ऐसे लिख दिया, ठीक है। इसको हम लोग साइड में लिख देंगे। तो प्रश्न से आपका क्या कह रहा है कि दो कोणों का अंतर, ठीक है, यानी कि एक्स में से माइनस एक कोण एक्स था, एक, एक कोण नब्बे माइनस एक्स डिग्री आया था, तो एक्स में से माइनस करेंगे नब्बे माइनस एक्स डिग्री, तो हमका अंतर दिया हुआ बीस डिग्री, ठीक है। इतना लिखने के बाद हम लोग इसको माइनस कर रहे हैं ना, तो इसको यहाँ पे देखिए दोनों माइनस होगा तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएंगे और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे एक्स एक्स दो एक्स हो जाएगा और ये नब्बे माइनस में इधर आएगा तो प्लस में हुआ तो एक सौ दस हुआ, एक सौ दस इधर दो इंटू में इधर आएगा डिवाइड में होगा दो, अगर दो से अगर एक सौ दस में हम डिवाइड करेंगे तो पचपन डिग्री आएगा कि नहीं, तो पचपन डिग्री हो गया। एक्स जब पचपन डिग्री हो गया तो पहला कोण पचपन डिग्री और दूस-, दूसरा कोण नब्बे माइनस पचपन, तो यहाँ पे पैंतीस डिग्री दूसरा कोण आपका पता हो गया। लेकिन हम लोग अगर हम लोग इसमें से कटाते नब्बे माइनस एक्स में से अगर हम इस एक्स को घटाते तो यहाँ पे minus minus x minus x minus two x हो जाता और ये नब्बे प्लस में इधर आता तो माइनस में होता, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर बीस में से नब्बे घटता माइनस नब्बे घटता ज़्यादा वाला ये, तो आपका माइनस में आंसर आता है क्योंकि कम, कम में से ज़्यादा घट रहा है, तो ठीक है। तो यहाँ पे माइनस सत्तर आता है। अब ये माइनस माइनस खत्म होता है तो यहाँ पे दो इंटू में इधर आता है डिवाइड में होता है, यानी सत्तर से दो से डिवाइड करते तो एक्स बराबर पैंतीस डिग्री आता, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे एक्स बराबर पैंतीस डिग्री आया, मतलब ये छोटा यहाँ पे इसका वैल्यू आया, क्योंकि हम लोग इसको घटा रहे तो ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इसको घटा रहे तो ये छोटा आया यहाँ पे, ठीक है, ये पैंतीस डिग्री आया। तो ऐसा होगा। तो आप चाहे जैसे ही बनाए कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बड़ा छोटा तो कुछ कंफर्म नहीं है ऊपर में, तो किसी में से किसी को भी घटा कर बना सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पच्चीस नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है दो समपूरक कोणों का अंतर तीस डिग्री है तो प्रत्येक कोण की माप पता बताएं। तो यहाँ पे समपूरक कोण का मतलब होता है उसी प्रकार से, लेकिन इसमें एक सौ अस्सी डिग्री होता है कि दो कोणों का योग अगर एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो हम लोग उसको समपूरक कोण कहते हैं।
जैसे अगर बोला जाए डेढ़ सौ का संपूरक कोण तो इसका हो जाएगा तीस डिग्री, ठीक है, क्योंकि दोनों का योग एक सौ अस्सी होगा। तो जिस कोणों का दो योग जो होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है उसको संपूरक कोण बोलते हैं। तो डेढ़ सौ का होगा तीस। तो यहाँ पे अगर हमको एक्स एक चाहिए, एक्स का संपूरक चाहिए तो अगला हो जाएगा एक्स का संपूरक हो जाएगा एक सौ अस्सी में से एक्स घटाकर जो बचेगा वो होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे डेढ़ सौ का संपूरक निकाला तो टोटल एक सौ अस्सी होता है, तो एक सौ अस्सी में से अगर हम डेढ़ घटाएंगे ना तो तीस ही आएगा, ठीक है, तीस आया, मतलब कि डेढ़ सौ का तीस संपूरक होगा। तो उसी प्रकार से पहला कोण अगर एक्स डिग्री होगा तो दूसरा कोण हो जाएगा एक सौ अस्सी में से एक्स घटाएंगे इतना डिग्री होगा। तो हमारा जो बोल रहा है, हम चूंकि हम इसको ब्रैकेट में इधर साइड में लिख देंगे, हम जानते हैं कि दो संपूरक कोण का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। उस उसके बाद प्रश्न से आपका चलना है, तो प्रश्न में बोल रहा है दोनों का अंतर दिया हुआ है तीस डिग्री, इसी इसमें भी उसी प्रकार से किसी में से भी किसी को घटा दे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो लेकिन यहाँ पे हम लोग इसमें से इसको घटाए हैं तो चूंकि ये भी घटेगा ये भी घटेगा, लेकिन ये तो माइनस में तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये प्लस में तो ये माइनस हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये माइनस हो गया, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, ये प्लस प्लस टू एक्स होगा ना, और एक सौ अस्सी इधर माइनस में इधर आएगा तो प्लस में। तो अब यहाँ पे दो सौ दस ये हो जाएगा और बटा में ये आएगा, क्योंकि क्योंकि इधर ये इंटू में है ना, इंटू में इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, और डिवाइड जब हम करेंगे दो सौ दस में तो एक सौ पाँच डिग्री आएगा, ठीक है। दो सौ दस में अगर हम दो से डिवाइड करेंगे तो दो दाहों को बीस होता है, और यहाँ पे एक बचेगा, एक जीरो जीरो उतरेगा तो दो पचे दस हो जाएगा, तो यानी एक सौ पाँच आता है ना, तो एक सौ पाँच डिग्री आया आपका एक्स। तो जो दूसरा कोण होगा एक सौ पाँच अगर घटा देंगे एक सौ अस्सी में से तो पचहत्तर पचहत्तर डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यही तो हमने माना था ऊपर में, तो वैसे एक्स का वैल्यू रख देना, सभी निकल जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग 26 नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो किसी त्रिभुज के कोण कोण की माप शेष दो कोणों की मापों के योग के बराबर है, यदि शेष बचे कोण की माप का अनुपात दिया होगा, ठीक है। जो दो जैसे कि एक त्रिभुज है ना, तो इसमें ये त्रिभुज का जो माप है, इस त्रिभुज का जो भी माप है वो इस दोनों त्रिभुज का, इस दोनों त्रिभुज मतलब तीन गो, तो तीन त्रिभुज में तीन गो कोण ही होता है, ठीक है। तो यदि एक त्रिभुज का माप यहाँ पे जो भी है तो आज दो शेष बचा, दो ही तो बचेगा, तो शेष दो कोणों की माप जो है, माप का जो योग होगा, मतलब इस कोण और इस कोण का दोनों का जो माप का योग होगा वो इसके बराबर होंगे, ठीक है, इसके तीसरे वाले के बराबर है। यदि शेष बचे कोण का अनुपात, मतलब इस जो दो कोण देख रहे हैं ना, ये वाला ये नीचे, इसका अनुपात दिया हुआ है टू अनुपात वन, ठीक है, यानी इसका टू और इसका वन, एक टू एक वन अनुपात में है, मतलब कि अनुपात में हमने जो भी क्वेश्चन बताया अनुपात को काफ़ी डिटेल्स में बताया कि अगर ये अनुपात है तो पहले ये एक बड़ा रूप रहा होगा, ठीक है, उसको छोटा मतलब जो काट छाट के ये आया हुआ है टू अनुपात वन यानी दो बटा वन, ठीक है, तो इसमें कुछ गुणांक रहा होगा, ठीक है, तो इसी को हम लोग यहाँ पर एक्स मान लेंगे, उस गुणांक को एक्स मानेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स और ये हो जाएगा वन एक्स अर्थात एक्स, ठीक है, तो ऐसा मानेंगे और फिर इस दोनों का योग हो जाएगा थ्री एक्स, तो ये वाला थ्री एक्स होगा क्योंकि ये इस दोनों के योग के ही बराबर है, तो ये दोनों अगर थ्री एक्स है तो ये भी थ्री एक्स होगा, समझे, तो ऐसा होगा। और इस गुणांक में हमको हम लोग हर क्वेश्चन में एक्स माने हैं, तो आप लोग शुरू से देख रहे होंगे तो इस चीज़ को अच्छे से ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम लोग मानानुपातिक गुणांक सबसे पहले मान लेते हैं, आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, माना पहला कोण टू एक्स दूसरा कोण ऐसा, ठीक है, एक्स उसके अनुसार, लेकिन हम लोग यहाँ पे ऐसा मान लेते हैं क्योंकि ये सबसे अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए इसके अनुसार गुणांक को हम लोग एक्स मान लें तो पहला कोण इसमें कुछ गुणांक होगा तो ये टू एक्स हो जाएगा और दूसरा कोण एक्स हो जाएगा, ठीक है, एक्स डिग्री हो गया। तो तीसरा कोण क्या होगा, तो चूंकि तीसरा कोण जो होगा two x plus one x बराबर थ्री एक्स डिग्री होगा, क्योंकि इस दोनों के योग के बराबर है ये, तो इस दोनों का जितना योग होगा उतना ही ये भी रहेगा, तो थ्री एक्स आता है तो थ्री एक्स रहेगा। प्रश्न से बोल रहा है क्या, तो त्रिभुज के तीनों कोण की माप बताएं। तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि तीनों कोणों का योग होता है 180 डिग्री, तो हमारा सभी तो पता हो गया ये इतना इतना डिग्री का है, लेकिन टोटल हमको एक्स का वैल्यू निक-, निकालना है। तो प्रश्न से चलेंगे तो ऐसे ऐसे डायरेक्ट भी चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा प्रश्न में कुछ नहीं कह रहा है, तो हम लोग डायरेक्ट भी चलेंगे। तो two x plus x plus three, three x बराबर एक सौ अस्सी डिग्री होता है। हम लोग यहाँ पे ब्रैकेट में बता देंगे कि चूँकि तीनों कोणों का जो योग होता है वो 180 डिग्री होता है, और उसके बाद यहाँ पे तीन दो पाँच एक छः एक्स हो गया, छः एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है। अब इधर ये इंटू में इधर आएगा तो डिवाइड में डिवाइड में होगा, अर्थात हम लोग छः से एक सौ अस्सी में डिवाइड करेंगे तो छः तिया अठारह और एक शून्य तीस, तो यानी एक्स बराबर तीस डिग्री आ गया। इसका मतलब पहला कोण जो होगा आपका टू एक्स था तो टू टू एक्स तीस दूनी साठ डिग्री होगा, और दूसरा कोण तीस डिग्री होगा, तीसरा कोण तीस तिया नब्बे, अर्थात तीस साठ नब्बे, यानी एक तीस डिग्री का होगा, एक साठ डिग्री का, एक नब्बे डिग्री का। तो यहाँ पे अगर, अगर हम, हम लोग यहाँ पे पहला कोण एक्स डिग्री मानते हैं, यहाँ पे दूसरा कोण टू एक्स डिग्री मानते हैं, तो यहाँ पे तीस डिग्री आता है, यहाँ पे साठ डिग्री आता है, तो ऐसे भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब हम लोग यहाँ पे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे इस त्रिभुज से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो यहाँ पे बोला है किसी त्रिभुज के ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात से, मतलब ए का ये है और बी का ये सिक्स दिया हुआ है, ठीक है ना। तो अनुपात को हम लोग एक्स मानते हैं, गुणांक रहा होगा, जैसे कि यहाँ पे समझ लेते हैं ए बटा बी, अनुपात को बटे के रूप में लिख सकते हैं, पाँच अनुपात छः दिया हुआ है। पहले इसका कोई बड़ा रूप रहा होगा जो छोटा करके यहाँ पे पाँच अनुपात छः दिया हुआ है, तो हम लोग पाँच का जो भी गुणांक होगा उसको एक्स मानेंगे, इसका भी जो भी गुणांक होगा उसको एक्स मानेंगे, तो इसको पाँच एक्स बटा छः एक्स कर देंगे और बाद में एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, तो हमको पता हो जाएगा पहले ये कैसे रहा रहा होगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे जो सी का मान है ना वो ए ए से 20 डिग्री अधिक है, तो सबसे पहले जो भी एक इसको पाँच एक्स ए का तो पाँच एक्स हो जाएगा ना जब गुणांक गुणांक मानेंगे तो सी का भी पता हो जाएगा, सी का हो जाएगा 20, खाली प्लस कर देंगे क्योंकि 20 अधिक है ए से, तो ये हो जाएगा सी का वैल्यू बस पता हो गया, तीनों का पता हम लोग जानते हैं तीनों का योग 180 डिग्री होता है। ओके, तो अब यहाँ पे मानानुपातिक गुणांक एक्स है तो ए का हो जाएगा पाँच एक्स डिग्री और बी का हो जाएगा सिक्स डिग्री, क्योंकि यहाँ पे अनुपात ऐसा दिया हुआ था। अब सी का निकालना तो सी का जो ए का आया उससे बीस डिग्री अधिक होगा, यहाँ पे बोल रहा है, तो जो सी सी का होगा वो पाँच एक्स प्लस बीस डिग्री होगा। तो अब हम यहाँ पे अब ये पाँच एक्स प्लस छः एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस बीस डिग्री, ये तीसरा है, सी है, ये ए है और ये बी है, ती, तीनों कोनों का योग 180 डिग्री होता है। तो हम लोग चाहे तो ऊपर भी लिख कर बता भी सकते हैं, चूँकि हम जानते हैं कि तीनों कोनों का योग 180 डिग्री होता है। उसके बाद भी ये लिखेंगे। तो फाइनली यहाँ पे ऐसा हुआ। अब यहाँ पे जो भी एक्स का है उसको एक साथ जोड़ेंगे तो पाँच दूनी दस और छः सोलह एक्स हो जाता है, और ये बीस इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में होगा। तो यहाँ पे देखिए 180 में से 20 जब घटेगा तो यहाँ पे 160 बचेगा, इधर 16 इंटू इंटू में है तो इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, और 16 से हम लोग 16 दो को 107 काट सकते हैं, तो 10 डिग्री एक्स बराबर आता है। तो आपका एक का होता है पाँच एक्स अर्थात पाँच गुना दस, क्योंकि एक्स का वैल्यू दस आया है, तो पाँच दो को पचास डिग्री और बी का होता है छः गुना एक्स मतलब छः एक्स था, तो यहाँ पे हो गया छः दो को साठ डिग्री, और सी जो था उससे बीस अधिक था ए से, तो ये पचास डिग्री है तो पचास में बीस जोड़ेंगे तो सत्तर डिग्री। तो ये देखिए जो पचास डिग्री आया और साठ डिग्री आएगा, इसको काट छाट करके हम लोग देखेंगे तो पाँच बटा छः आएगा। तो इसी का गुणांक दस है और इसका गुणांक भी दस ही है, इसी हम लोग दस को एक्स माने थे। ओके, अब हम लोग अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एक आयत की लंबाई चौड़ाई से पाँच मीटर पाँच सेंटीमीटर अधिक है, ठीक है। तो आयत की जो आयत ऐसा होता है, इसकी ये लंबाई हो गया ऊपर में और ये चौड़ाई हो गया, ठीक है। तो लंबाई जो बोल रहा है यहाँ पे फाइनली यहाँ पे क्या बोल रहा है आपसे कि जो लंबाई है वो चौड़ाई से पाँच सेंटीमीटर अधिक है, तो चौड़ाई हम लोग एक्स मानेंगे तो जो लंबाई होगा ना वो एक्स प्लस पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो ये लंबाई जो है एक्स प्लस पाँच हो जाएगा। यदि लंबाई पाँच सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाए और चौड़ाई दो सेंटीमीटर कम कर दी जाए तो नए आयत का क्षेत्रफल जो होगा वो चालीस वर्ग सेंटीमीटर अधिक होगा। फाइनली यहाँ पे हम लोग को तो ये मानना होगा लंबाई चौड़ाई पता होगा, क्योंकि क्षेत्रफल जो फार्मूला होता है ना, आयत का जो क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला होता है लंबाई गुना चौड़ाई, ठीक है।
लंबाई गुना चौड़ाई। तो यहाँ पे बोल रहा है लंबाई माना कि आयत की जो चौड़ाई होगा वो एक्स होगा, तो आयत की लंबाई एक्स प्लस फाइव होगा, इतना हम लोग का क्लियर है। फिर आगे बोल रहा है ये तो हो गया आपका लंबाई चौड़ाई पता हो गया हमको कि आयत की जो चौड़ाई है वो एक्स सेंटीमीटर, आयत की लंबाई जो है वो एक्स प्लस फाइव सेंटीमीटर है। और आगे बोल रहा है कि यदि लंबाई पाँच सेंटीमीटर बढ़ा दी जाए, ठीक है। फाइनली यहाँ पे अभी इसका क्षेत्रफल हम लोग निकाल लेंगे, क्योंकि ये जो अभी क्षेत्रफल है ना, अभी जो लंबाई चौड़ाई है उसका जो क्षेत्रफल आएगा वो लंबाई गुना चौड़ाई, तो लंबाई आपका एक्स है और गुना चौड़ाई आपका एक्स प्लस पाँच है, दोनों को इंटू करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे पाँच एक्स हो जाएगा, अर्थात एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल जो आता है वो स्क्वायर में आता है, क्योंकि ये भी सेंटीमीटर में होगा और ये भी सेंटीमीटर में होगा। अब सेंटीमीटर सेंटीमीटर गुना होगा तो सेंटीमीटर स्क्वायर ही होगा, तो यहाँ पे क्षेत्रफल सेंटीमीटर स्क्वायर में आता है। उसके बाद यहाँ पे ये तो आपका इसके अनुसार इसके अनुसार क्षेत्रफल है। और जब बोल रहे हैं आपसे प्रश्न में कि यदि लंबाई पाँच सेंटीमीटर बढ़ा दी जाए, यानी कि जो लंबाई है ना अभी उसमें भी पाँच सेंटीमीटर बढ़ा दिया जाएगा और चौड़ाई जो अभी देख रहे हैं उसमें दो सेंटीमीटर कम कर दी जाए, तो जो नया क्षेत्रफल आएगा, अब जो लंबाई चौड़ाई आएगा उसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या बोल रहा है, वो क्षेत्र जो नया क्षेत्रफल होगा उसका आयत का जो क्षेत्रफल होगा ना वो चालीस वर्ग सेंटीमीटर अधिक होगा पहले वाले क्षेत्रफल से। तो पहले वाला हमारा ये है, पहले वाला, अब बढ़ाने पर जो नया क्षेत्रफल आएगा ना वो चालीस सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर अधिक होगा पहले वाले क्षेत्रफल से, इतना बोल रहा है वो। अब हम लोग यहाँ पे आगे समझेंगे, यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, तो दिया हुआ आयत की लंबाई चौड़ाई ज्ञात करना है। फाइनली यहाँ पे हमने जो माना जो माना ठीक है, एक्स और एक्स प्लस फाइव माना, और इसका जो अभी ये वर्तमान में जो अभी इसका जो क्षेत्रफल होगा वो तो ये होगा ही। अब जब हम इसको लंबाई पाँच सेंटीमीटर बढ़ाने पर जो इसका लंबाई होता है वो इतना आएगा, एक्स प्लस फाइव में भी पाँच बढ़ाएंगे तो एक्स प्लस दस हो जाएगा सेंटीमीटर, और जब हम चौड़ाई में दो सेंटीमीटर चौड़ाई घटाने पर जो चौड़ाई होता है वो होता है एक्स माइनस टू। अब ये आया, अब इसके अनुसार जो क्षेत्रफल होगा यानी नया क्षेत्रफल ये आया, तो ये क्षेत्रफल जो होगा वो लंबाई गुना चौड़ाई होगा, तो लंबाई आपका ये है ना एक्स प्लस टेन, और जो अब नया वाला चौड़ाई है वो एक्स माइनस टू है। अब इस दोनों को इंटू हम लोग करेंगे, लंबाई गुना चौड़ाई, और ये सेंटीमीटर स्क्वायर आता है क्षेत्रफल, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे दस गुना एक्स दस एक्स हो जाएगा। उसके बाद अब इससे गुना होगा तो माइनस टू एक्स हो जाएगा, और फिर इससे गुना होगा तो ये दस दूनी, सॉरी यहाँ पे इससे गुना होगा तो दस दूनी बीस, क्योंकि यहाँ पे देखिए पहले इस दोनों को हम लोगों ने इससे गुना किया, फिर इस दोनों को एक बार इससे गुना करेंगे, ठीक है। तो इससे किए तो एक्स स्क्वायर और ये दस एक्स आ गया, फिर अगले बार उससे करेंगे तो माइनस टू एक्स, और उसके बाद यहाँ पे दस दोनों के दस दूनी के बीस हो गया, ठीक है, माइनस में हो गया। तो इसको गुना कर लेंगे, तो उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, फाइनली यहाँ पे गुना होने के बाद अब हम लोग यहाँ पे ये तो आपका जो भी आया क्षेत्रफल ये आ गया, ठीक है। ये इसका क्षेत्रफल अभी यहाँ पे गुना करने के बाद ये आया। उसके बाद यहाँ पे देखें तो एक्स स्क्वायर और दस एक्स है और दो एक्स है और माइनस बीस है। दस एक्स में से टू एक्स घटाएंगे तो ये एट एक्स हो जाएगा, तो x square eight x minus में बीस सेंटीमीटर स्क्वायर है यहाँ पे, ठीक है, स्क्वायर में सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। ये आपका पुराना वाला क्षेत्रफल ऊपर था और नया वाला क्षेत्रफल ये आया। प्रश्न से क्या बोल रहा है कि जो आपका नया वाला क्षेत्रफल है ना, ये नया वाला क्षेत्रफल वो चालीस अधिक है, इससे चालीस अधिक है, तो यहाँ पे इसी में चालीस जुटेगा ना, तभी ये इक्वल होगा इसका, ठीक है। अब यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि इसमें चालीस क्यों जोड़े, तो यहाँ पे बोल रहा है आपका क्वेश्चन में बोल रहा है कि जब हम पाँच सेंटीमीटर बढ़ा देते हैं और दो सेंटीमीटर चौड़ाई घटा देते हैं ना, तो नया जो आयत का क्षेत्रफल होगा वो चालीस वर्ग सेंटीमीटर अधिक होगा, वो चालीस वर्ग सेंटीमीटर अधिक होगा जब नया वाला, तो नया वाला अधिक होगा तो ये तो बड़ा होगा ना और ये छोटा होगा, तो इसमें चालीस जोड़ेंगे तभी तो इक्वल आएगा। जैसे को जैसे हम लोग एग्जाम्पल ले लें, अगर हम लोग बोलें कि ये बारह है और ये आठ है, ठीक है, तो अगर ऐसा बोलें कि बारह जो है वो आठ से चार अधिक है, तो अधिक है तो हम ऐसा लिखेंगे बारह, बारह जो है ना वो आठ से चार अधिक है, ठीक है, तो आठ से चार अधिक है तो आठ ही में चार जुटेगा तभी ये बारह होगा, ठीक है, बारह का इक्वल होगा, तो ऐसा होता है, ठीक है। हमेशा हम लोग छोटा में जोड़ते हैं, गुना करते हैं या फिर घटाते हैं ताकि बड़े वाला के इक्वल हुआ। जब ये छोटा वाला, ये जो नया वाला क्षेत्रफल है वो चालीस ज़्यादा है ही, तो किससे, इससे चालीस ज़्यादा है तो इससे ज़्यादा है तो इसी में चालीस जोड़ेंगे तभी ये इसका इक्वल हो पाएगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन बनता है। और अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में होगा, जब इधर माइनस में आएगा तो एक्स स्क्वायर इधर प्लस में इधर एक माइनस में है तो एक्स स्क्वायर और इधर एक एक्स माइनस में आएगा तो ये दोनों तो कट जाएंगे, यानी घट जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, ठीक है। और प्लस में आठ एक्स है, इधर आएगा माइनस में पाँच एक्स आएगा, यानी हम लोग डायरेक्ट कर दिए। यहाँ पे आप लोग ऐसे एक, एक स्टेप और लिख सकते हैं, जैसे एक्स स्क्वायर है इधर प्लस में आठ एक्स है और इधर आपका माइनस बीस है, तो इसको हम लोग अंक है ना उसको उधर भेज देंगे। तो इसे जैसे देखिए इस एक्स पहले यहाँ पे माइनस बीस लिख ही देते हैं ना, अभी इधर हम लोग माइनस इसको इधर भेज दिए तो ये माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा और ये माइनस में पाँच एक्स आ जाएगा क्योंकि ये प्लस में था। अब चालीस को हम लोग इधर ही रह देंगे, ठीक है, इधर चालीस बचा तो यहाँ पे ये दोनों खत्म हो गए और आठ एक्स में से पाँच एक्स गया तो थ्री एक्स बचा और ये माइनस बीस जो है ना उसको हम लोग इधर भेज देंगे तो इधर आ जाएगा चालीस प्लस में हो जाएगा बीस, चालीस बीस साठ, यानी थ्री एक्स बराबर में आ जाएगा साठ। तो यहाँ पे इसी प्रकार से लिखा हुआ थ्री एक्स बराबर में साठ, थ्री इंटू में है यानी साठ में थ्री से डिवाइड करेंगे तो बीस तिया साठ आता है, यानी एक्स बराबर साठ होता है। तो आता आप करके लिख सकते हैं चौड़ाई बराबर एक्स बराबर बीस सेंटीमीटर और लंबाई बराबर बीस प्लस पाँच, तो, तो आपका बीस प्लस पाँच पच्चीस सेंटीमीटर आपका हो जाएगा।
अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे 28 नंबर का सेकंड नंबर, यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है। तो एक आयत का परिमाप, परिमाप का मतलब होता है जैसे कि आयत तो ऐसा होता है, परिमाप का मतलब ये पूरा बाउंड्री जो बाहर आप देख रहे हैं चारों का योगफल होता है, ठीक है, इस चारों का योगफल होता है तो परिमाप इसी को बोलते हैं। तो आयत का परिमाप अगर त्रिभुज का होगा तो इस तीनों बाउंड्री को जोड़ देंगे, ठीक है, तो परिमाप होता है। तो एक आयत का परिमाप तेरह सेंटीमीटर आपका दिया हुआ है, ठीक है, परिमाप दिया हुआ है और उसकी जो चौड़ाई है वो टू पूर्णांक तीन बटे चार सेंटीमीटर है, तो उसकी लंबाई ज्ञात कीजिए। तो चूंकि लंबाई आराम से ज्ञात सक ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि जो परिमाप का क्षेत्र सॉरी परिमाप का जो सॉरी आयत का जो परिमाप होता है वो T two into L plus B अर्थात लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। तो यहाँ पे लंबाई आपका दिया हुआ है, सॉरी चौड़ाई दिया हुआ है ना, चौड़ाई दिया हुआ, परिमाप जो होगा बराबर में आपका तेरह सेंटीमीटर तो दिया हुआ है। सिंपल यहाँ पे टू एल होगा और प्लस में टू बी होगा और बी का मान दिया हुआ है ना, तो इसको हम लोग देखेंगे चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटे चार है और बराबर में तेरह सेंटीमीटर है, दो दूनी यहाँ पे चार हो जाएगा और ग्यारह बटे दो और टू एल बटे दो। तो इस प्रकार से इक्वेशन बनाकर हम लोग बनाएंगे, ठीक है। तो इजीली आपका एक जो भी एल का वैल्यू है लंबाई वो निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एल का वैल्यू निकालना है, जैसे एक्स का वैल्यू निकालते हैं उसी प्रकार से यहाँ पे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले बात माना कि लंबाई अगर एक्स सेंटीमीटर है, ठीक है, सपोज यहाँ पे एक्स मान लेंगे कि लंबाई निकालना, लंबाई अगर एक्स होगा तो चौड़ाई तो आपका दिया हुआ है इतना ना, तो चार दूनी आठ तीन ग्यारह पूर्णांक तोड़ने आता है, इस दोनों में गुना ऊपर वाले को जोड़ेंगे और जो नीचे है उसको ऐसे लिख देंगे, तो चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटा चार सेंटीमीटर हो जाता है, ठीक है। अब फाइनली यहाँ पे प्रश्न से परिमाप बराबर जो फार्मूला होता है टू इंटू लंबाई आपका एक्स माने थे और चौड़ाई ग्यारह बटे चार है और परिमाप बराबर जो आएगा वो तेरह आएगा क्योंकि आपका दिया हुआ है, या फिर आपको इतना ही रखना है और यहाँ पे फिर अगला स्टेप में परिमाप बराबर तेरह है तो इस प्रकार से टू इंटू इस प्रकार से भी बना सकते हैं, लेकिन हमने इधर तेरह रख दिया। अब यहाँ पे और टू गुना एक्स जो होगा वो टू एक्स हो जाएगा और प्लस में टू से अगर हम ग्यारह बटे चार में गुना करेंगे तो जैसे कि टू गुना एक्स तो टू एक्स तो हो गया, लेकिन टू गुना ग्यारह बटे चार करेंगे तो यहाँ पे दो दूनी चार तो कट जाएगा, ऊपर नीचे डिवाइड होता है ना, तो दो दूनी चार अर्थात ग्यारह बटे टू बचेगा। तो यहाँ पे ग्यारह बटे टू लिखा हुआ है डायरेक्ट। अब यहाँ पे तेरह है तो यहाँ पे तेरह है, ठीक है। अब इधर इसको हम लोग एलसीएम ले सकते हैं, जैसे कि एलसीएम लिया हुआ है, फिर डायरेक्ट आप इसको इधर भी भेज भेज कर बना सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। इधर प्लस में था, इधर आता माइनस ग्यारह बटे दो हो जाता और इधर एलसीएम लेके बनाते तो भी वो आपको उतना ही आंसर आता, लेकिन फिलहाल हमने यहाँ पे एलसीएम लिया तो टू आया, तो टू वन टू जा टू आता है तो टू टू जा फोर एक्स हो जाएगा, भिन्न का जोड़ तो आता ही होगा, टू वन से वन बार में कटेगा, वन से इलेवन में गुना करेंगे तो ग्यारह ही रहेगा। अब इधर तेरह है तो इधर ये टू जो देख रहे हैं डिवाइड में इधर आएगा तो इंटू में हो जाएगा, ठीक है। तो तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा और चार एक्स प्लस ग्यारह है, ठीक है, ग्यारह इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस में हो जाएगा, छब्बीस में से ग्यारह घटेगा तो आपका पंद्रह बचेगा। और यहाँ पे देख रहे हैं तो चार डिवाइड में, सॉरी इंटू में इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो पंद्रह बटे चार और पूर्णांक में दिया हुआ तो, तो इसका आंसर पूर्णांक में ही आएगा और सटीक आंसर ऐसा ही होता है, क्योंकि ये जो है एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, ठीक है, अनुचित भिन्न है, नीचे आपका छोटा है, ठीक है ना, तो जब नीचे छोटा हो तो उसको बड़ा में रहेगा तो ठीक है, वरना इसको हम लोग मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करते हैं। तो जैसे कि चार में पंद्रह से भागा देंगे तो चार तिया बारह होता है, बचेगा तीन, यहाँ से लिखना शुरू करेंगे तीन, उसके बाद दो, दूसरा नंबर ऊपर तीन, और फिर ये तीसरा नंबर चार, तो ये तो तीन पूर्णांक तीन बटे चार आपका सेंटीमीटर आएगा, क्योंकि परिमाप था और एक हमने लंबाई निकाला था, लंबाई बराबर इतना आप लिख सकते हैं, तो ये आपका आंसर होगा। अब इसका सेकंड नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे देखिए एक समद्विबाहु त्रिभुज का आधार चार बटा तीन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पे समद्विबाहु त्रिभुज क्या होता है, तो चूंकि समद्विबाहु त्रिभुज किसको बोलते हैं, तो वैसे त्रिभुज जिसकी दो भुजा बराबर होती है उसको हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज बोलते हैं। तो त्रिभुज का आधार मतलब जो नीचे वाला है वो आधार दिया हुआ चार बटा तीन सेंटीमीटर, ठीक है, तथा जिसका परिमाप भी दिया हुआ, मतलब तीनों कोण, मतलब तीनों भुजा को अगर जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है, यानी परिमाप है ये। तो परिमाप का मतलब हमने पीछे बताया, तो ये परिमाप दिया हुआ है सेंटीमीटर में और उसकी दो बराबर भुजाओं की माप ज्ञात करना है। तो चूंकि यहाँ पे दो बराबर भुजा होता है, क्योंकि समद्विबाहु है तो दो बराबर भुजा, अब तीसरा दिया हुआ तो सिर्फ ये दो बराबर भुजा बचे, तो इनमें से अगर हम एक्स मान लेंगे बराबर भुजा को कि तो ये भी एक्स होगा और ये भी एक्स ही होगा, ठीक है ना, एक्स एक्स होगा। और आपका तीसरा दिया हुआ ही है तो ये x x plus two x हो जाएगा और प्लस में इसको करेंगे चार बटा तीन को, तो आपका इक्वल कितना आना चाहिए, क्योंकि ये तो परिमाप है ना, टोटल को जोड़ रहा है, परिमाप यहाँ पे दिया हुआ है तो परिमाप में ये आएगा, तो ये रख देंगे यहाँ पे, इधर इक्वेशन बन जाएगा और आपका आराम से एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, पता हो जाएगा तुरंत। यहाँ पे देखिए माना दो बराबर भुजाओं की जो माप होगा वो एक सेंटीमीटर है, ठीक है, जब दो बराबर भुजाओं पर तब दोनों एक सेंटीमीटर हो गए हैं, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पे तीसरा जो होगा वो त्रिभुज का आधार है, तो वो तो दिया हुआ चार बटे तीन सेंटीमीटर, हमारा तीनों भुजा पता हो गया। अब यहाँ पे जो परिमाप होता है तीनों भुजा का योग होता है, तो यहाँ पे जो त्रिभुज का परिमाप होता है तो एक एक्स होगा तो दूसरा भी एक्स होगा, दोनों इक्वल है तो दोनों एक्स होगा, और प्लस में तीसरा दिया हुआ है चार बटे तीन, और तीनों का जो परिमाप है वो आपका यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है चार पूर्णांक दो बटे पंद्रह। अब इसको तोड़ेंगे तो पंद्रह चौ साठ और दो बासठ, ठीक है, ऊपर वाला ऐड करेंगे, जो नीचे है वो उतना ही रहेगा, तो बासठ बटे पंद्रह, इधर तो आपका एक्स एक्स टू एक्स हो गया और बटा में चार बटे तीन हो गया। चाहे तो आप चार बटे तीन को इधर माइनस में लाकर भी बना सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे एलसीएम ले लिया तो एक तीन का एलसीएम एक, एक तिया तीन, तो तीन दूनी छः हो गया और तीन इकाई तीन, तो एक चार से गुना होकर इतना ही चार ही रहेगा। अब इधर तीन इंटू में है ना, सॉरी डिवाइड में इधर आएगा तो इंटू में हो जाएगा, और इधर अब यहाँ पे देखिए जब इधर आएगा तो इंटू में हो जाएगा ना, तो तीन पचे पंद्रह कटेगा यानी बासठ बटे पाँच ही बचेगा। तो यहाँ पे डायरेक्ट बासठ बटे पाँच लिखा हुआ और इधर चार यहाँ पे देख रहे हैं, तो इस, इसको हम चाहें तो इधर भी ला सकते हैं, इधर माइनस में आएगा तो ये ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हमने इसको डायरेक्ट यहाँ पे तिरछा तिरछे गुना भी करेंगे तो यहाँ पे देखिए पाँच से इधर सब में गुना होगा, क्योंकि इधर अगर डिवाइड में सोच रहे हैं तो इधर आएगा तो इंटू में होगा, तो इसमें भी गुना होगा, इसमें भी गुना होगा, ठीक है। तो छः पचे तीस हो गया और पाँच चौ बीस हो गया, बराबर में तो बासठ था, वैसे भी इसमें अगर गुना होगा तो नीचे एक बासठ गुना है तो बासठ ही होगा। तो ये सब हमने पहले ही देख रखा है। तो यहाँ पे देखिए बीस इधर प्लस में इधर आएगा माइनस में होगा, बीस घटेगा बासठ में से तो बयालीस बचेगा, इधर इंटू में है तो इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब इसको छोटा करेंगे तो सात छक्का बयालीस और पाँच छक्का तीस, दोनों सेम बार में कटने चाहिए, आपको काटने में दिक्कत होता है। तो सबसे पहले इक्कीस दूनी बयालीस और पंद्रह दूनी बीस, ठीक, सॉरी पंद्रह दूनी तीस, सत्या इक्कीस और पंतिया पंद्रह, ऐसे भी काटेंगे तो सात बटे पाँच ही आया। तो फाइनली यहाँ पे इसको पूर्णांक में चूंकि वहाँ पे दिया हुआ था हम लोग पूर्णांक में ही लाएंगे। तो यहाँ पे देखिए पाँच से अगर सात में भागा देंगे पाँच का पाँच एक बार दो बचेगा, यहाँ से लिखना शुरू करेंगे एक पूर्णांक, फिर इसको लिखेंगे दो ऊपर और नीचे फिर पाँच बचा तीसरा में ये, तो एक पूर्णांक दो बटे पाँच सेंटीमीटर ये आपका आंसर होगा होगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने इतना ही क्वेश्चन रखा है, तो यहाँ पे video एंड कर देते हैं। अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, video अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कर दें, और इस पर कोई ऐड देखो तो उसका स्किप ना करो। चलिए मिलता है आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।